नमस्कार दोस्तों मैं आपका अपना फार्मेसिस्ट चैनल में स्वागत करता हूँ मेरा नाम नवीन सेक्षेना है और मैं एक रिस्टर्ड फार्मेसिस्ट हूँ दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Amaran syrup के बारे में, Amaran syrup को Emil दौारा इंडिया में बनाया जाता है, Amaran syrup एक family tonic है, जो 200 ml की packing में आता है, इसका price है 165 रूपीज, ये कांच की bottle में आता है, तो इसके लिए आपको handle करते हैं काफी साफ़धान ज्यक नहीं है, तो चलते हैं आज की topic की तरब, इसका नाम है Amaran a family tonic, इसको एक साल से लेके 100 साल के मुझग दौरा भी लिया जा सकता है, मतलब इसको एक साल के बच्चा भी ले सकता है, और 100 साल का मुझग भी ले सकता है, इसमें बच्चे ले सकते हैं, महिला ले सकते हैं और पुरुष ले सकते हैं, Amaran syrup एक effective formulation है, जिसमें vitamins हैं, minerals हैं और vitalizing herbs है जो हीमोगलियोमिन को बढ़ाने में help करते हैं, आरवी शी को बढ़ाने में help करते हैं, और साथ में प्लेटस को बढ़ाने में भी मदद करते हैं, और प्याडमेज अवं प्रडी को भी कम करते हैं, यह काफी safe है, ना तक है 100% safe है, और एमिरोन सिरफ के कोई side effect भी नहीं होते है अभी हम बात करते हैं Amiron सिरफ के composition के बारे में जैसे मैंने आपको बता है यह एक आरवेदिक product है और 100% safe है इसमें काफी सारे इतन अच्छे ingredients ले गए हैं जो हजारों वर्शे से use हो रहे हैं और काफी effectively हमारी tiredness को, तकावट को और hemoglobin की कमी को कम करते हैं तो मैं अभी बताता हूँ आपको इसके अंदर क्या-क्या consistent है आरवी leaves का extract है, flaxseed का extract है, sunflower seed, fenugreek seeds, raisins है, goodchi, papaya leaves, ashugandha, shatawari, muesli और wheat gem oil यह बहुत ही अच्छे ingredients हैं आरवेदिक में और जो Amiron को एक complete family tonic मनाते हैं अभी Amiron tonic को किन condition में use किया जा सकता है अगर आप में काफी कमजोरी है, काम करने में मन नहीं लगता है, हमेशा थकावट सी रहती है आपका weight कम है, गाल पिछके हुए है, थोलों से काम करने पर थक जाते हैं और सांस फूने लगती है, या पुराने भीमारी की वज़े से आपको कमजोरी आ गई है पेगनेंसी में भी एमवरान सीरप को यूज किया जा सकता है या उन माईलाओं में एमवरान सीरप को यूज कर सकते हैं जिन में पीरिट्स में नॉर्मल से ज़्यादा ब्रिडिंग होती है अब यह आपको बताता हूँ, एमवरान सीरप के डोजिस के बारे में जिसे मैं आपको बताया, एमवरान सीरप एक फैमिले टॉनिक है जिसको एक साल से लेके सो साल के मुदर्व द्वारा भी लिया जा सकता है उसके साब से ही, एमिल ने एमवरान के पैक पे उसका डोजिस दिया हुआ है देखी, मैं बताता हूँ, आपको एक से तीन साल के लिए आपको आधा चमच दिन में दो बार एमवरान सीरप बच्चों को देना है उसी साब से चार से छे साल के बच्चों को एक चमच दिन में दो बार देना है और साथ से बारा साल के बच्चों को दो चमच दिन में दो बार देना है और एडल लोग, इसमें महिला हैं, पुरुष और बुज़र्ग हैं, वो तीन चमच दिन में दो बार ले सकते है एमेरोन सिरफ का यूज कम से कम तीन महरने करना चाहिए क्योंकि नए हिमोगलोबिन आर्विसी बरने में तीन महरने का समय लगता है लेकिन आप इसका यूज बहुत लंबे समय तक भी कर सकते हैं और आपको कोई भी साइड एफेक्ट इसमें नहीं होता है जैसे कि दिखा गया जनरली जो आइरन प्रप्रेशन होती है उसमें कॉंसिपेशन होता है और पेट में काफी डिस्टेबेंस होती है लेकिन एमेरोन एक आर्विदिक प्रप्रेशन है और इसमें कोई भी साइड एफेक्ट नहीं है अभी मैं आपको बताता हूँ एमेरोन के जो एड्वांटेज है उनके बारे में देखिए एमेरोन सिरफ के रेगर्यू से हमारी बॉड़ी टिशु जो है रेजुमनेट होते हैं हमारी फिजिकल हेल्ड को ये मेंटेन करता है हमको एनर्जी देता है और ठकावट और फैडिक को कम करता है एमेरोन सिरफ हमारी स्टें को बढ़ाने वाला, RBC को बढ़ाने वाला, AM, प्लेड लेट्स को बढ़ाने वाला टॉनिक है, यह एक अच्छा nutritional supplement भी है, एमिरोन सिरफ में vitamins, minerals, protein और और सारे बहुत सारे molecules हैं, जो energy और fertilizing effect देते हैं, साथ में एमिरोन सिरफ एक anti-oxidane काम भी करता है, जो हमारे tissue को repair करता है, और उसमें vitamin E b होता है, साथ साथ एमिरोन सिरफ हमारे digestion को भी improve करता है, तो आप समझ गया होंगे, कि एमिरोन सिरफ एक बहुत अच्छा family tonic है, जो हमारे general कमजोरी को दूर करता है, एमिरोन को बढ़ाता है, और हमारी physical health को maintain करता है, तो मैं आशा करता हूँ, आपको ये video पसंद आया होगा एमिरोन सिरफ के बारे में, अगर आपको वीडियो पसंद आया है, तो प्लीज, इस video को like करिए, share करिए, और मेरे channel आपका अपना pharmacist को subscribe करिए, धन्यवाद